Hello everyone, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Neelam Singh चैनल, मैं हूं नीलम। तो अपने बालों को सुंदर काला घना लंबा करने के लिए आज जो रेमेडीज़ मैं आपको बताऊंगी वो 100% नेचुरल है, जो आपके हेयर के ग्रोथ में हेल्प करेगा, साथ ही आपके हेयर फॉल के प्रॉब्लम को 100% रोकेगा, आपके बालों को डैमेज हेयर को रिपेयर करके सुंदर और काला बनाएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जितने लोग मेरे चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। छोटी सी घंटी को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, नहीं तो वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस कर देंगे। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना है, अपने कमेंट्स मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। तो अपने बालों के आप सुंदर बनाना अगर अपने बालों को चाहती हैं तो इसका सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स मैंने शेयर किया है, तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए और देखिए कि आज का जो इंग्रेडिएंट्स है वो क्या है जो आपके बालों को सुंदर और सॉफ्ट बनाने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि मैं आपके बालों के लिए क्या इंग्रेडिएंट्स लेके आई हूँ। तो let get started.
चाहे तो आप इसे मिक्सी में ब्लेंड कर सकती हैं या आप नॉर्मल इसे कद्दूकस भी कर सकती हैं। तो यहाँ पे मैं इसे कद्दूकस करके आपको और तब इसका जूस निकालूंगी, क्योंकि अगर आपको हेयर ग्रोथ करना है, हेयर फॉल को रोकना है तो अनियन से बड़ा कोई चीज़ नहीं है। अनियन हमारे हेयर ग्रोथ में और हेयर फॉल में बहुत हेल्प करता है। तो इस तरह इसको घिस के और इसके जूस को हम निकाल लेंगे, क्योंकि इसमें जो अनियन का पल्प है वो हमें यूज़ नहीं करना है, इसके जूस को ही हमें यूज़ करना है। उसके बाद बहुत लोग कहते हैं कि अनियन का जो ये पल्प बचता है उसको हम क्या करें, उसको ऐसे वेस्ट कैसे करें। तो वेस्ट इसको नहीं करना है। अगर घर में आप खाना बना रही हैं, सब्जियां बना रही हैं, तो उसमें आप इसके पल्प को यूज़ कर सकते हैं इसी तरीके से, जिससे कि इसके जूस का भी काम आ जाए और इसके पल्प का भी काम आ जाए। तो आप इसको फेंकने की जगह पे इसके पल्प को सब्जियों के लिए या खाने में आप यूज कर सकती हैं। तो ये देखिए, इस तरह इसको कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसके जो ये कद्दूकस है इसे मैंने अनियन को कर लिया है। अब हमें क्या करना है कि इसके जूस को हमें निकालना है। तो जूस को निकालने के लिए हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे ये। तो यहाँ पे इसके जूस को हम निकाल लेंगे इस तरह छन्नी की हेल्प से, क्योंकि मैंने आपको बताया कि हमें जो पल्प है वो नहीं चाहिए। तो इस तरह आप छन्नी की हेल्प से जूस अगर आप निकालेंगी तो इजी तरीके से इसका जूस जो है वो निकल जाएगा। और यहाँ पे जैसे मैंने 2 अनियन लिए हैं, तो वो आप अपने हेयर के लेंथ के अकॉर्डिंग भी ले सकती हैं। तो मेरा हेयर जो है थोड़ा लॉन्ग है, तो इस वजह से मैंने 2 अनियन लिए हैं। अगर आपके हेयर के लेंथ छोटे हैं तो आप एक ही अनियन लें, या बहुत छोटे हैं तो आप आधा अनियन यानी हाफ अनियन भी आप ले सकती हैं। और इस तरह उसके जूस को हम निकाल लेंगे।
देखिए, तो ये जूस अब हो गया है, बिल्कुल अच्छी तरह निकल गया है। अब इसमें ये जो पल्प बचा है, मैंने पहले भी आपको बताया कि इसे हम सब्जी बनाने में यूज कर सकते हैं, तो इसको हम हटा देंगे। अब हमें क्या करना है कि अब इस अनियन जूस को अगर आप चाहें तो डायरेक्ट अपने हेयर पे आप अप्लाई कर सकती हैं, बट इसमें मैं कुछ इंग्रेडिएंट्स और ऐड करूंगी। तो इसमें मैं जो ऐड करूंगी वो है aloe vera gel. Aloe vera gel हमारे हेयर को ब्लैक करने में, साथ ही सॉफ्ट करने में काफ़ी हेल्प करता है। अगर आपके पास नेचुरल एलोवेरा का लीफ है तो आप उससे भी इसके जूस निकाल सकती हैं। तो यहाँ पे इसको हम लेंगे 1 स्पून, यहाँ पे एलोवेरा जेल इसमें ऐड करेंगे हम। ये देखिए, 1 स्पून ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है हमें। और इसको इस तरह मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे लूँगी मैं कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल आप यहाँ पे ले सकती हैं। तो ये कोकोनट ऑयल है जो मैंने अभी आपको उड़हल के फूल का बनाया था, जो आपको मैं इसका लिंक, अगर आपने मेरे वीडियो मिस कर दिए तो इसका लिंक मैं डाल दूंगी, आप वो देख लेना। तो यहाँ पे गुड़हल के फूल का मैंने हेयर ऑयल बनाया था, ये वो है। तो इसमें हम 2 चम्मच इसको डालेंगे। ये 2 इंग्रेडिएंट्स आप सोचेंगे कि ऐड करना है तो क्यों ऐड करना है, क्योंकि अगर आप चाहती हैं कि आपके हेयर बिल्कुल 100% गुड रिजल्ट दे, क्योंकि अगर अनियन आप लगाती हैं तो हेयर फॉल और हेयर ग्रोथ दो समस्या तो आपकी सॉल्व हो जाएगी। बट ये सारे कोकोनट ऑयल और एलोवेरा जेल ये हमारे बालों को और भी ज़्यादा रिपेयर करने में, सुंदर सॉफ्ट बनाने में काफ़ी हेल्प करते हैं। तो ये आपका जो अनियन का जूस है, अनियन और ये ऑयल का, ये बिल्कुल रेडी है आपके हेयर पे ये इसे अप्लाई करने के लिए। अब इसको आप हेयर पे अप्लाई करने से पहले यहाँ पे तो मैंने प्याज का ये तेल ये तैयार कर लिया, आपके बालों के लिए बिल्कुल तैयार है। लेकिन इससे पहले हम जानते हैं कि प्याज जो है हमारे बालों के लिए किस तरह फ़ायदेमंद है, इसको हम अपने बालों पे क्यों अप्लाई करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो अनियन है, प्याज है, इसका रस आपके बालों के झड़ने की जो प्रॉब्लम है उसको दूर करता है। साथ ही ये आपके बालों के स्कैल्प को पोषण देता है, क्योंकि प्याज के रस में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इस कारण यह स्कैल्प को होने वाले किसी भी प्रकार के संक्रमण से बचाव करता है, जिससे कि हेयर फॉल की प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाती है।
साथ ही आपको प्याज में प्रचुर मात्रा में बहुत ही ज़्यादा सल्फर होता है जो कि स्कैल्प से ब्लड सर्कुलेशन में सुधार कर नए बालों को भी जन्म देने में मदद करता है। जिसे कि आप सोचे होंगे कि जिसके बाल गंजे हो गए हैं तो आप देखे होंगे कि अनियन का ऑयल लगाने के लिए सलाह उसको दी जाती है, क्योंकि अगर आपके बाल पे सिर पे बाल बिल्कुल नहीं है तो अगर आप ये लगाती हैं तो आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपके सिर में बाल निकलने लगे। उसके बाद इसमें मैंने यूज़ किया है एलोवेरा जेल। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं और इससे पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी जानकारी देना चाहूँगी कि हम ये जो अनियन है अपने बालों में अप्लाई क्यों करते हैं, खासतौर से हेयर ग्रोथ के लिए, हेयर फॉल के लिए, ये आपके बालों के लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद है और क्यों है। तो इसके बारे में सबसे पहले प्याज के बारे में आपको बता दूं, यानी कि अनियन के बारे में कि इसके हमारे बालों पे क्या फ़ायदे हैं। तो सबसे पहले तो अनियन से हमारे बालों का झड़ना, जिनको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो रही है वो दूर होती है। साथ ही ये आपके बालों के स्कैल्प जो होते हैं उनको पोषण देता है। प्याज के रस में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इस कारण ये आपके स्कैल्प में होने वाले किसी भी प्रकार के संक्रमण से बचाव कर बालों का झड़ना जो है वो कम करता है। इसमें प्रचुर मात्रा में सल्फर होता है जो स्कैल्प से ब्लड सर्कुलेशन में सुधार कर नए बालों को भी जन्म देता है। इसीलिए इसे हम खासतौर से हेयर फॉल के लिए और हेयर ग्रोथ के लिए यूज़ करते हैं। उसके बाद यहाँ बात करते हैं हम जो मैंने लिया है aloe vera gel. Aloe vera gel इसमें ऐड किया है क्योंकि एलोवेरा जेल हमारे हेल्थ, हमारे हेयर, हमारे स्किन सभी के लिए अमृत यानी वरदान के समान है। इसको लगाने से हमारे स्किन से, हमारे हेल्थ से और हमारे बालों के अनेकों बीमारियां दूर होती हैं। ये हमारे बालों को जो है ब्लैक करने में, बालों को सिल्की शाइनी बनाने में काफ़ी हेल्प करता है। एलोवेरा हमारे हेयर ग्रोथ में भी काफ़ी हेल्प करता है। साथ ही हमारे डैंड्रफ को कम करता है और बालों में नमी उनको बरकरार रखता है। साथ ही ये हमारे बालों को नया उगाने में भी हेल्प करता है और साथ ही अगर आपके स्कैल्प पे खुजली की प्रॉब्लम है उन्हें दूर करता है। ये हमारे बालों की चिपचिपाहट, जिनकी ऑयली हेयर है उनको भी ये क्लीन करके हमारे हेयर को स्मूथ, सॉफ्ट और काला बनाने में काफ़ी हेल्प करता है। उसके बाद इसमें मैंने ऐड किया है कोकोनट ऑयल। तो कोकोनट ऑयल तो आप जानते ही होंगे कि बालों को तेज़ी से ग्रोथ करने में, साथ ही बालों को घना करने में काफ़ी हेल्प करता है। नारियल के तेल में पाए जाने वाले बात करते हैं हम कोकोनट ऑयल के बारे में। नारियल का तेल हमारे हेयर ग्रोथ के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। साथ ही हमारे बालों को काला घना बनाने में भी हेल्प करता है, क्योंकि नारियल के तेल में पाए जाने वाले एसेंशियल फैटी एसिड और विटामिन बालों की जड़ों को आसपास जमा भी नहीं होने देते, जिससे कि सीबम को हटा देते हैं और साथ ही ये हमारे बालों के ग्रोथ में काफ़ी हेल्प करते हैं। ये हमारे बालों को स्वस्थ और हेल्दी भी बनाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे मैंने ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं, जिससे कि जिनके हेयर की प्रॉब्लम कुछ ज़्यादा है और उनके हेयर में ग्रोथ नहीं हो रही, हेयर फॉल की प्रॉब्लम ज़्यादा है, तो उनको काफ़ी हेल्प मिल सके।
तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स मिला के मैंने ये तैयार किया है। तो चलिए अब इसे अपने हेयर में हम अप्लाई करते हैं। यहाँ देखिए हम अपने हेयर पे अप्लाई करने के लिए, क्योंकि ये जो हमारा अनियन ऑयल है या जूस है तो ये बहुत लिक्विड ही होता है, तो इस तरह अगर हम हाथ पे लेके लगाएंगे तो ये अच्छे से नहीं अप्लाई हो पाएगा। तो उसके लिए सिंपल सा आपको बताती हूँ ट्रिक मैं। ये आप कॉटन के हेल्प से अपने हेयर में अप्लाई कर सकती हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। इसमें आपको क्या करना है, इसको इसमें हम डिप कर लेंगे इस तरह, और उसके बाद इसको थोड़ा सा हम इस तरह निचोड़ लेंगे और फिर इजी तरीके से हम अपने बालों में इसको अप्लाई कर सकते हैं रूट से लेंथ तक से। इसमें क्या होगा कि आपके बालों में भी आसानी से ये अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाएगा, क्योंकि ये हमें रूट से लेंथ तक अच्छी तरह से अप्लाई करना है। तो यही एक ट्रिक है जिससे कि आपके हेयर में ये अच्छी तरह से अप्लाई होगा। इस तरह करके, और इसे हम अपने बालों में अप्लाई करते रहेंगे। और साथ ही हम इधर बालों पे भी इसे रूट पे लेंथ पे अच्छी तरह अप्लाई करते रहेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से अप्लाई हो जाता है ये, सिंपल तरीके से आप देख सकती हैं। ये देखिए, तो ये देखिए मैंने अपने हेयर में अच्छी तरह अप्लाई कर लिया है और आप देख सकती हैं मैंने जितने भी इसमें जूस थे सभी अप्लाई कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है कि इसे आधे घंटे या 1 घंटे के लिए आप अपने हेयर पे इसे बन बना के और रहने दीजिए। उसके बाद नॉर्मल शैम्पू से हम इसे वॉश कर लेंगे। ये देखिए ये थोड़ा सा इसमें क्योंकि हमने लिक्विड फॉर्म में अप्लाई किया है तो ये आपके बालों से इसे पानी टपक सकता है। तो अगर आप चाहें तो आप शॉवर कैप भी लगा सकती हैं, आप इसे, या आप इसे बन बना के और इसे भी छोड़ सकती हैं, या आपके सब्जियों के जो प्लास्टिक आते हैं उसको भी आप अपने हेयर को कवर कर सकती हैं। बट आप देखे होंगे मेरे वीडियोज़ मैं। तो ये देखिए मैंने अपने हेयर को अच्छी तरह इस तरह मैंने बन बना लिया है, जिससे कि हमारे हेयर जो हैं वो सिक्योर हो जाएंगे अच्छी तरह। यहाँ एक हेयर मेरा छूट ही गया है, ये देखिए। और उसके बाद आपको क्या करना है कि इसे 1 घंटे, अगर आप चाहें तो आप 2 घंटे भी रख सकती हैं, क्योंकि आप जितना देर अपने बालों पे रखेंगे उतने ही बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। 1 घंटे कम से कम इसे अपने बालों पे 1 घंटे तो आपको रखना ही है। उसके बाद नॉर्मल डेली वेयर शैम्पू से वॉश कर लीजिए। एक दिन में आपके हेयर फॉल के प्रॉब्लम नहीं रुकेंगे। आप इसे एक दिन बीच करके कुछ दिन तक लगाइए, धीरे धीरे करके आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। और अगर आपको हेयर फॉल जो है प्रॉब्लम बिल्कुल ही है, सिर्फ हेयर ग्रोथ की प्रॉब्लम है, तो आप देखिएगा कि कुछ ही दिन में आपके हेयर की ग्रोथ जो है वो होने लगी। और साथ ही अगर आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो आप इस नुस्खे के साथ साथ आपको अपने डाइट प्लान पर ध्यान देना होगा। पानी की मात्रा आपको लेनी होगी, कम से 8 से 10 गिलास पानी आपको पीना होगा पूरे दिन में। तो ये सारी चीज़ें भी आपके हेयर फॉल में अहम भूमिका निभाती है, क्योंकि अगर आप इस नुस्खे से भी आप कहेंगे कि मेरे ठीक नहीं हुए हेयर फॉल, तो इसका मतलब कि आप अच्छे से नींद नहीं ले रही हैं, स्ट्रेस आपको ज़्यादा है और भी बहुत सारे प्रॉब्लम है। तो ये सारे प्रॉब्लमों को दूर करने के साथ ही ये नुस्खा काम आता है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ये नुस्खा 100% रिजल्ट देगा आपको, क्योंकि मेरे खुद के हेयर पे आजमाया हुआ नुस्खा है। तो चलिए आज की वीडियो इतना ही। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और जितने लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए हैं उनको ढेर सारा प्यार। इसी तरह मेरे चैनल को देखते रहिए और मेरे वीडियो को पसंद किया कीजिए और मुझे सपोर्ट किया कीजिए। चलिए किसी नए यूनिक और भी इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आपसे फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।